महात्मा गांधी के नेतरत में अंग्रेजों को भगाने के लिए इस देश से अंग्रेजों भारज छोड़ो और 1947 में देश आजाद हुआ अंग्रेज यहां से भाग गए और फिर बाबा साब अंबेट करने के लिएतरत में एक समिधान बना इस ये इस देश के अंदर जो भी काम होता वो समिधान से होता है के राम मंदेर का जो रिर्मान हुआ वभी स्विप्रीम कोड के नियुदेशे से हुआ जानवारी में जो मामला हुआ वह विप कोड के उसे चल रहा है तो अगर किसी नेए कोड में चीज दो निर्णा लेगा और देश के सब्नाइबिकों को को इसका सममान करते हैं यह अप किसी भाई पर जो किताब को आधार बनाया जा रहा है कुदेशिय बेगम ने जो अपनी किताब लिखी है उसको आधार बना के ना मानकर तो है ना वो दावा कर रहा है देखिए बात उसकी नहीं है बात हमारे दूसरे दावे है यह और बीसी के मामले में फेल होगे होगे 14% प कम मिलेगी चलो छोड़ो सबको मुस्लिम सिख हिसाई बहुत इनको माद इस मेरे हिंदू को दे तो तीन सो चार्तों में तो यह कुछ कर पा रहे हो क्या क्या नौकरियां दे पा रहे हो दो कर लोगों को जो बार-बार कहते थे तो यह सब ध्यान भटकाने वाली बात है कहीं कुछ नहीं है यह केवल बीझेपी जो इसम है जंता इन पर आक्रमन कर रही है कि पानी बिज्लीए पारें किसानों को उसके फसल मिर्यात करने हैं यह सब माम यह यह मख़ें है राजनीति क्यों यह राजनीति हैं और हमारा तो कहना है कि 2023 कमल नांजी की नेतरत में कॉंग्री स्कार मर नहीं दो दोजयाग चोईस में दिल्ली में राउलनांजी की नेतरतों सरकार मनें यह